हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो मेरे सुबह की शुरुआत होती है सबसे पहले मेन गेट खोलना, क्योंकि ऐसा कहा जाता है सुबह सुबह मेन गेट खोलने से लक्ष्मी जी का आगमन होता है। तो सबसे पहले मैंने गेट खोला है, फिर उसके बाद मैं रखूँगी अपने सर पे दुपट्टा। और दुपट्टा रखने के बाद सबसे पहला काम होता है पूरे घर में साफ़ से झाड़ू लगाना। तो सबसे पहले मैं लगा लेती हूँ अच्छे से पूरे घर में झाड़ू। झाड़ू लगाने के बाद मैं लगाऊंगी मशीन, क्योंकि मेरे पास बहुत ज़्यादा आज कपड़े हो गए हैं, गुड़िया के भी काफ़ी ज़्यादा कपड़े हैं और बच्चे जो हैं वो कपड़े बहुत जल्दी गंदे कर लेते हैं और हाथ के हाथ पतिदेव जी भी उठ चुके हैं। तो मैं सारे कपड़े एक बारी मशीन से निकाल लेती हूँ, फिर उसके बाद मैं देखती हूँ कौन से कपड़े कैसे धोने हैं और कौन से कपड़े मशीन में धुलने वाले हैं, कौन से नहीं। तो लगभग लगभग तो सारे ही मशीन से धुलने वाले कपड़े हैं और सारे के सारे कपड़े मैं सीधे करके मैं मशीन के अंदर एक एक करके और डाल दूँगी। और डाल दिया है इसमें सरफ और पानी और मशीन घूम रही है। मशीन में धुल रहे हैं कपड़े और साथ के साथ मैं कर लूँगी ब्रश। ब्रश मैंने कर लिया है। उसके बाद मैं वॉश बेसिन पे भी थोड़ा सा मैं मार दूँगी ब्रश, क्योंकि मैं हाथ के हाथ ब्रश मार देती हूँ जिससे कि जो हमारी वॉश बेसिन है वो ज़्यादा गंदी ना दिखे। तो मेरा ये डेली का काम रहता है। वॉश बेसिन साफ़ करने के बाद अब मैं आई हूँ किचन में, जो मैंने रात को बर्तन धो के रखे हुए हैं उसको मैं बर्तन स्टैंड में अच्छे से जमा लूँगी। बर्तन स्टैंड में मैंने सारे बर्तन रख दिए हैं। अब मैं जाऊंगी मशीन की तरफ, देखती हूँ कपड़े धुल गए हैं या नहीं। तो कपड़े लगभग लगभग धुल चुके हैं। अब मैं एक एक करके सारे कपड़ों को कर लूँगी स्पिन। तो बेटा भी उठ चुका है, मॉर्निंग के अभी पौने सात हो रहे हैं और साथ के साथ आज मेरे बेटे का एग्ज़ाम भी है। एग्ज़ाम के दिनों में थोड़ा सा काम मेरे पास ज़्यादा हो जाता है, वो इसलिए क्योंकि बेटे को टाइम के अकॉर्डिंग स्कूल भी भेजना होता है और साथ में सुबह सुबह के मेरे पास काम भी रहता है ज़्यादा। और फिर बेटा भी कर रहा है ब्रश और साथ के साथ मैं भी अपने फेस पे लगा लूँगी फेस वाश, क्योंकि फिर सारा दिन मेरे पास टाइम नहीं रहता है।
तो सुबह सुबह ही थोड़ा सा टाइम मैं अपने लिए निकाल लेती हूँ और मुँह फेस वॉश से साफ़ करने के बाद मैं टावल से अच्छे से मुँह को साफ़ कर लूँगी और फिर जो मैंने मैट झाड़ू लगाने के टाइम में हटाई थी उसको मैं फ़र्श पे अच्छे से बिछा के चेयर को मैं अच्छे से रख दूँगी। जो चेयर जहाँ पे थी वहीं एज इट इज़ रख दूँगी। टेबल में रखूँगी बाद में। फिर उसके बाद मेरा बेटा नहा के आ गया है और कर रहा है मंदिर की सफाई। मंदिर में लगाया है पोछा और फिर उसके बाद मंदिर का गेट खोल के सारे के सारे बर्तन अच्छे से धो लेगा। उसके बाद मैं भी नहा के आ गई हूँ। अब सीधा मैं करूँगी पूजा। बेटे ने जोत जला दिया है और सबसे पहले मैं सारे भगवान जी को लगाऊँगी तिलक और बेटा मेरे पास आ गया है तिलक लगवाने के लिए, तो बेटे को तिलक लगा के तो थोड़ा सा मैं कर लूँगी पाठ। पूजा करने के बाद अब मैं आई हूँ किचन में नाश्ता बनाने के लिए। तो सबसे पहले मैं अपने पतिदेव जी के लिए नाश्ता बनाऊँगी क्योंकि वो थोड़ा परहेज का खाते हैं, तो उनके लिए मुझे बनाना होगा दलिया। तो थोड़ा सा मैंने लिया है दलिया और साथ में लिया है थोड़ा सा मूंग की दाल और कुकर को मैंने चढ़ा दिया है। डालेंगे इसमें तेल और हाथ के हाथ तेल जब गर्म हो जाए तो डाल देंगे जीरा, फिर थोड़ा सा डाल देंगे इसमें हल्दी पाउडर। तेल में ही डालेंगे हल्दी पाउडर जिससे कि हल्दी का कच्चापन ना आए। और उसके बाद जो हमने दलिया और मूंग की दाल डाला है कुकर में उसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब अच्छे से फ्राई हो जाए इसमें हम एक गिलास पानी ऐड करके कुकर का ढक्कन को लगा देंगे। तो एक गिलास मैंने पानी ऐड कर दिया है और उसके बाद थोड़ा चलाने के बाद फिर मैं नमक डालना भूल गई हूँ, तो नमक मैं डाल देती हूँ एक चम्मच। तो एक चम्मच के करीब नमक बहुत होगा। और फिर मैं कुकर का ढक्कन लगा दूँगी और विसल आने का वेट करेंगे चार से पाँच। फिर आज मेरे बेटे का स्कूल भी है, उसका एग्ज़ाम है, तो आटा लगा लेते हैं। मेरा बेटा दलिया बिल्कुल भी नहीं खाना चाहता है, तो मैं उसके लिए अलग से खाना बनाऊँगी। तो मैं अपनी बेटी से बात भी कर रही हूँ और साथ के साथ मैं आटा भी लगा रही हूँ।
फिर सबसे जो पहली रोटी है वो मैं निकालती हूँ गाय के लिए और उसके बाद फिर हम अपने लिए निकालते हैं, मतलब अपने लिए बनाते हैं रोटी। तो इस टाइम मेरी रोटी बिल्कुल बन चुकी है और <laughs> मेरी बेटी को देखो मेरे पास ही बैठी है, वो बिल्कुल भी जाने का नाम नहीं ले रही है। और जो बच्चे होते हैं ना वो सुबह सुबह ही बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं, ना अपने पापा के पास जाते हैं, बस इनको मम्मी से ही मतलब होता है। और जिस दिन मेरे पास ज़्यादा काम होता है उसी दिन ही बेटी मेरे पास ज़्यादा ही चिपकती है, पता नहीं ऐसा क्यों करती है मेरे साथ। इस टाइम हमारा नाश्ता वगैरह हो चुका है और साथ में हमारा आज सीवरेज बिल्कुल ब्लॉक हो गया है, तो भैया को बुलाया है सीवरेज ठीक करने के लिए, तो पतिदेव जी करवा रहे हैं सीवरेज ठीक। और ये देखिए सीवरेज का पानी कितना निकला है, तो मुझे फिर से आज मेरा काम बढ़ गया है, तो पहले तो धोना पड़ेगा। और आज मैंने कपड़े भी धोए हैं, तो कपड़े भी डालने हैं। तो पहले मैंने पीछे अच्छे से धो लिया है क्योंकि सीवरेज का पानी था तो कपड़े कई बार गिर जाते नीचे, तो कपड़े भी मेरे गंदे हो जाएंगे, तो थोड़ा साफ़ सफाई का ध्यान रखना पड़ता है। तो वाइपर की सहायता से अभी मैं थोड़ा थोड़ा ही धोऊंगी, बाद में शाम को मैं अच्छे से पूरा फर्श धो दूंगी।